पाकिस्तान अपनी हरकतों से तो बाज नहीं आया है लेकिन अब ये साफ दिखाई पड़ रहा है कि पाकिस्तान कमजोर पड़ता जा रहा है पाकिस्तान भारत से बाजचीत करने के लिए तयार हो गया है ये वही पाकिस्तान है जो अब तक भारत को परमाणू हमले की धम की देता आया आएए देखते हैं ये रिपोर्ट पूरी दुनिया में अपनी किरकिरी करवाने के बाद पाकिस्तान अब भारत के पास मू लटकाता हुआ पहुझा है पाकिस्तान के विदेश मंत्री शा महमूद कुरेशी का कहना है कि पाकिस्तान को भारत से द्वीपक्षिय बाचीत में कोई अतराज नहीं है पाकिस्तानी विदेश मंत्री ने कहा हमने कभी भी भारत के साथ बाचीत से इंकार नहीं किया पाकिस्तान अभी भी भारत के साथ वीबक्षिय बाचीत के लिए तैयार है लेकिन भारत ही बाचीत का माहौल नहीं बना रहा पिदेश मंत्री ने इतना कहा और उसके बाद फिर अपने रंग दिखाना शुरू कर दिया कुरेशी ने अपना रुख बदला और कश्मीर का राग अलापना शुरू कर दिया साथ ही कहने लगे कि इस मामले पर यदि कोई तीसरा मुलक मध्यस्ता करे तो उन्हें खुशी होगी इतना कहने के बाद कुरेशी ने अपना असली चहरा दिखाया पाकिस्तान ने सुलहा करने की कोशिश तो की लेकिन यहां भी उसने अपनी गंदी राजनीती का खेल खेला कुरेशी ने बादचीत की शर्त रखते हुए कहा कि इसके लिए भारत को कश्मीर में नजरबंद अलगावबादी नेताओं को रिहा करना होगा यह कहकर आखिर पाकिस्तान ने अपनी गंदी सोच का सबूत खुद ही पेश कर दिया लेकिन द्वीपक्षिय बादचीत के मसले पर ननिन रमोदी सरकार का रुख बेहत साफ रहा है भारत सरकार बार बार यही कहती आई है कि पाकिस्तान से बात तब ही होगी जब कश्मीर में आतंकियों की घुस पैट करना बंद कर देगा साफ लफ़ों में पाकिस्तान को यही हिदायत दी गई है कि अब पाकिस्तान से आगे जो भी बातचीत होगी वो अब पी योके पर होगी हाला कि भारत से बातचीत का प्रस्ताव रखने वाला यह वही पाकिस्तान है जिसने कुछ दिनों पहले परमाणू हमले की गीदर भबकी भी दी थी पूरी दुनिया के सामने अपनी इज़त की धज्या उड़ाने के बाद अब पाकिस्तान ने नया नाटक शुरू किया है क्योंकि अब पाकिस्तान दुनिया के सामने खुद को एक शरीफ मुल्क के तौर पर दिखाना चाहता है माना जा रहा है कि पाकिस्तान वे देश मंत्री का बयान इनी कोशिशों का नतीजा है पाकिस्तान एक और भारत में आतंकियों की खुसपैट करने के लिए सीमा पर लगातार सीज़ फायर तो रहा है वहीं दूसरी और युद की धंकिया देकर दुनिया का ध्यान भी खीचना चाहता है हालकि इन सब के बावजूद दुनिया के सारे बड़े मुलकों ने उनकी कोशिशों को तरजी नहीं दी है उल्टे अमेरिका और रूस ने उसे एक शेत्र में सईयम बरतने की नसिहत दी है यही वज़ा है कि पाकिस्तान के हुकमरान बार बार गिरगिट की तरह रंग बदल रहे है कई देशों से निराशा हाथ लगने के बाद पाकिस्तान ने भारत के सामने ये बातचीत का ओफर रखा है लेकिन इसमें भी पाक अपनी गंदी राजनीती से बाज नहीं आया और भारत के सामने ऐसी शर्त रखी जिस पर भारत शायद ही अपनी सहमती जता है इसी तरह के खबरे में आपके लिए लाती रहोंगी तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहे हैं ओपीनियन पोस्ट इंटरनेट टीवी साथ ही हमारे चानल को सब्स्राइब करना ना भूले और बेल आइकन दबाएं